अधर्णिय, मुरब्बी देशाई साहेप, अने सव स्वजणू कई तर्कीप थी पत्थर नी केट तोडी छे, कुपड़ना हाथमा शो कुमणी कोई हथोडी छे एह हथोडी एटले भाई भुपेंद्र नू आत्म बढ़, भाई भुपेंद्र नू जीवन बढ़, एनो अडग निर्धार, जीत मेडववानी एनी जीत, कठोर परिश्रम, और परमात्मा मा रहेली अतूट श्रद्धा, आब दू भेगू थाईने, जी भुपेंद्र त्रि जर्व बेंक गुजरात ना प्रथम पूरुणतोह प्रग्ण्याचक्षू प्रबंधक एटले के मेनेजर तरीके काम करे छे, जे गुणोंने कारणे, एमने पोताना जीवन नी बद्धीज प्रती कुड़ताओने अतिकर्मी ने, अनुकुड़ताओमा फिर भी, एटलूज नई, परंतु संघर्ष करीने, परमात्मामा शद्धासा थे, अने मातापिता न टेका थी, एमने जीवन माज एक नवी उच्चाई हांसल करी छे, ए आपना सहुने माटे अने विशेष करीने अमारा क्षेत्र ने माटे परग्णाय चक्षूवना क्षेत्र माँ काम करता सह ने माटे आश्चरी और आनन्द नो विशाई बनी चे, प्रेल्णा नो उदाहरन नुँ निमित्त बनी चे, अने एटले ए संदेशो समाज ना मुख्य प्रवाहमा मुखाय, एवी अमारा सौनी इच्छा हाती, और ए इच्छा नु प्रथम पगतियू, आवी मजबूत संस ना आंगणा मा मुखाय छे, त्यारे एनो आनन्द मारे मन्तों केटलो बजो हशे, इहुँ शब्दों मा मुखी शक्तों न थी, अने माटे गुजरात विश्वकोष्टस्टनों और आधरणी ए कुमारपडदेशाई साहिबनों और आप सहुनों मुरदेपुर्वकाभार म पुपेंद्र पाच्वड थी अंद थेली अंदत्व एमने आवी होतु, बाढ़ पन बहुच तेजस्वी सेक्षणिक एमनी कारकी दी हती, सिबी एस्सी मा धोरण बार मा साइन्स प्रवाह साथे गुजरात मा बोर्ड मा प्रथम आवे हताए, अने गुजरात उनिवर्सिटी द्वारा निर्मा इंस्टिटूट ओफ टेक्नलोजी ना आईटी शाखा मा धिरुभाई अंबाणी स्कॉलर्शिप मेड़वी ने, चार वर्ष लगातार प्रथम आवी ने, एमने आ स्कॉलर्शिप ने अथिकृत बनावी हती। ए अभ्यास्क्रम पूरो करया पची केंपस इंस्टिटूट मा टीसी एस जेवी वी विश्वपरसिद आईटी कंपनी मा एमनी नियूपती थाई। ओपरेशनल मेनेजमेंट नो एग्जेकुटिव डिपलोमा पण एमने डिस्टिंग्शन साथे मेड़वेव। आम जो वाज ये तो भुपेंद्र है शरुवात्ती अत्यार सुधी आने आक्षन सुधी जेटली पण परिक्षाव आपी छे। यमा क्यारे येने द्वितियक क्रम मेड़वनाती बद्धे प्रतम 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 डिस्टिंग्शन एने मेड़वेव। चे। वर्ष बेहजार ने बार मा कोई एक सवारे अचानकज भुपेंद्र बातरूम मां फसलाई पड़े चे अने बेभान थी जाए चे। होस्पिटलाइज एने करवा मां आवे त्या डोक्टरों ये निदान कर्यूं कि आख्खा शरीर मां कैंसर नो रोग व्यापी गयो छेने जीवलेने व्यापी गयो छेने असाध्य चे। छता बार महिना नी लगातार ट्रिटमेंट पन एना शरीर मां व्यापेला कैंसर ने जल्दी हरावी शक्ती न थी। वड़ी मातापीता ने कहवा माविव कि हवे एने घेर ली जाओ त्रभू नू स्मरण करो और जे कहीं दीवसों बच्या चे एने सरस्रीते पसार करवा दो। मातापीता ए आवात छुपावा माटेनो प्रय executives करुःते त्यारे बुपेंद्र नू मनोबड जूओ के एने कहीं को के नआ डोक्टरोय यू कहीं चे ए मने कहो॥ पर हुँ ए डखरुड़ न निदानने स्विकार्तो न थी हूं जिवीश। जिवन आ युद्धमा पाछो फरिश। अने ए मजबूत मनोबढ साथे एने घेर आवया पछी पोता नी आत्मशध्धातों खरीच बीजा केटलाक डॉक्टरों नी ट्रिट्मेंट पण चाली बाजुमा समान करे अने खरेखर आश्चरिय था ये रीते डॉक्टरों ने पण आश्चरिय था ये रीते एने कैंसर ने ट्रिट्मेंट नी जे घंभीर और हैवी दवाओ हती ए दवाओ नी आड़ासरे ना शरीर उपर थाई अने धिमेदी में आखो नी रोष्णी ओल्वाव आमाडी फरी जीवन मां एक बीजोय वो पड़ाव आवे हो के जे बुपेंद्र ने ज मांते जाने आवे हो हई कान के सामानी एवरेज मानस नि मांते आवे हो हग तो कदा चे फरी थि पां छो नासी पास थैई лей जीवन युदमा थी पोतानी कायाने पोताना Manuel ना शंसके लिले थि पर बुपेंद्र है फरी थी जाने के निषिचह करईए कि अन्धव ने पन आपने जानी ने आनन्त हशे कि जिटली कॉंपिटिटिव एक्जाम्स UPSC ने बधी आपी एमाँ पण फस्ट फस्ट ने फस्ट आवी ने बुपेंद्र एक करता वदू बेंकों मा अधिकारी तरीके पोतानी जातने स्विक्रुत करावी पण तो ये बुपेंद्र नुँ लक्ष तो हम्मेशा उच्चू रही हुँछे अने एटले आणे आखरी परिक्षा आपी उजवण परिणाम मेरवी ने इजर्व बेंक ओफ इंडिया मा प्रबंधक तरीके नोकरी स्विकारी आणोकरी एक प्रग्णिया चक्षू तरीके नई पोतानी ताका थी पोतानी लाइका थी पोतानी अधिक्रुत्ता थी एणि आ नोकरी मिलवी नोकरी मिलवी एटलूद नई परन्तु आखा रिजर्वेक ओविणिया ना भारत ना स्टाफम ना ट्रेनिंग प्रोग्राम मा आपने फर्स्ट आवे तमाम देखता लोकोनी बच्चे आने ए रिते आने साबीट करियो कि एक प्रग्णिया चक्षू एक दिव्यांग व्यक्ती ने जो साची तक मळे चे तो ए जीवन मा घणू बदू करी शके छे हमना हमना एमने आईएमेफ एटले अंतरराष्टिये मुद्राकोष नी मुश्केल परिक्षा पन त्राणूटा कासा थे पसार करी छे अने समग्र विश्वमा प्रसर्व प्रथम प्रग्णिया चक्षू तरिक्योनू किर्तिमान आजे भुपेंद्र ने प्राप्त थयू छे आजे काई भुपेंद्र आपनी सामे छे एनो जो कोई नियर्श आपो होई तो एमना माता लक्ष्मी जी उबाथर्श्वाप प्री एमने आपो जोई है काराण कि एमने सतात भुपेंद्र ने साचवे उचे अने एरीते एक मात्रुत्वनू एक जलहलता मात्रुत्वनू उत्तम उदाहरणे मने पुरुपाडियू छे बुपेंद्र विशे घणू बदू कही शकाए, पन बुपेंद्र ने पोता ने घणू बदू कहवा नूँचे, अपने एने सांबडिये, एना मिजाज ने, एनी फितरत ने व्यक्त करता एक मुक्तक थी हुमारी वाद पूरी करिश, के आटलो वईभव छता खारो समंदर जे कदी बदलाईना, ते मुकद्दर हुँ नहीं, मैं करी पुर्शार्थ बधू मेडवियू छे अहीं, जाए खाली हाथ, ते पेलो सिकंदर हुँ नहीं, वो पेंद्र त्रिपाठी ने आपने सांबडिये वसुदेवसुतंदेवं कंसचारूनमर्दनम् देवकी परमानंदम् Krishnam Vande Jagatgurum Krishnam Stuti, यतनी सुंदर ये Krishnam Stuti है जिसमें Krishnaji को Jagatguru, Krishnam Vande Jagatgurum, Krishnam Jij ko Jagatguru के रूप में जिनकी वन्दना हो रही है इस अच्छी सी Stuti को मेरा बहुत सौभागे है कि बच्पन से ही मेरे माता-पिता के बार बार सुनते सुनते ही मुझे कंठस्त हो गई जैसे कवी साब ने मेरे जीवन की पूरी जीवनी इदम सार में निचोड़ के बता ही दी तो जब कैंसर की समय मैं गुजर रहा था उस समय ये श्लोक, ये संस्कृत का श्लोक इसके अंदर मेरे अमन में ऐसा एक भावाया और कि इसके उपर मुझे कुछ इसका विशलेशन करना चाहिए और इस लोक के मन्थन करने के पश्चात इसके भीतर से अश्चरय जनक जीवन संधर्भी या जीवन उपियोगी मैं कह सकूँ ऐसे मोती मुझे मिले और मैं चाहूंगा कि आप सब लोग भी इस इन मोतियों को खुले दिल से आज मेरे मेरे दिश्टी कोन से देखिया और सुनिए तो क्या आप सब लोग तयार हैं जी तो इस श्लोक में एक ये लाइन आती है देव की परमानंदम ये जो शब्द है ये मेरे को इतने अध्भुत लगते हैं इतने विलक्षन लगते हैं और इसका कारण ये है कि देव की को परमानंद देने वाले कृष्णत जो जगद गुुरु कृष्णत है उनकी हम बंधना करते हैं तो कोई किसी को आनन्द कैसे दे सकता है, जिसके पास कोई चीज हो, तभी तो वो किसी को देगा, अगर किसी के पास धन नहीं है, तो वो धन का दान कैसे कर सकता है, पहले किसी के पास धन हो, तो ही तो वो किसी की आर्थिक साहिता कर सकता है, ठीक इसी प्रकार से इस चीट से प्रामानित होता है कि कृष्ण भगवान तो मतलब आनंद के सागर है, पारावार है, तो ही तो वो किसी को आनंद दे सकते हैं, अब इस इस श्लोक में परम आनंद का उप्योग किया गया है, तो यहां पर परम की जगा देवी की आनंदम भी कोल सकते थे, पर देव की आनंदम की जगा यहां पर देव की परमानंदम, तो परम शब्द का उप्योग इसले किया है शायद से, कि जो आनंद कभी भी मतलब शाष्वत रहे, मतलब उसको कोई हिला ना सके, बाकी क्या होता है कि हमारा आनंद आता है और चला जाता है, यह जिसको कोई व्यक्ति, वस्तु या परिस्तिति, जिस आनंद की हमारी मनोस्थति को कोई हिला न सके, उसको हम परमानंद कह सकते हैं, है की नहीं? अब दूसरी बात यहे कि इसमें आनंद क्या है, आनंद क्या है इसको समझने के लिए, मैं पहले अनंद क्या नहीं है और आनंद मेरे हिसाब से सुख नहीं है आनंद और सुख में भेध होता है और यह सारी आध्यात्मिक चीजें मुझे काफी मन्थन करने से, मननन्सिंतन करने से, इस लोक के भीतर में से, एक के बाद एक रहसे उजागर हुए थे, तो मैं यह सब आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि आज सदन में जो भी श्रोतागन है, इंटेलिजेंट और विवेकवान हैं, तो मैं आप सब के सामने समक्ष मतलब निष्चिन्त हो कि अपनी बाते हैं रख सकता हूँ तो मैं यह कह रहा था कि यह सुख जो है, वो सुख क्या है, सुख तो आनंद नहीं है, यह मैंने कहा पर सुख क्या है फिर, तो मैं ऐसा कहना चाहूँगा कि बाहरी जगत में जब भी हमें कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु या कोई भी परिस्तिति, जब भी हमें अनुक कि जब बाहरी जगत की कोई भी व्यक्ती, कोई भी वस्तू, या कोई भी परिस्तिती हमें प्रतीकूल लगती है, तो हम उसको दूख की स्थिती कहते हैं, तो क्या आप सब लोगी सुख और दुख की मेरी डेफिनिशन से अगरते हैं, क्या आप लोगी तो इसका अर्थ तो यह हुआ कि सुख और दुख यह सब बाहरी जगत का मामला है क्योंकि बाहरी जगत की कोई व्यक्ति या वस्तू या परिस्तिती हमें सुख या दुख दे सकते हैं है की नहीं? और सुख के ऊपर अगर थोड़ा सम और गौर करें तो हम पांच तरीके के सुख होते हैं पांच प्रकार के सुख हो सकते हैं उस्ते भी जादा भी हो सकते हैं तो मेरी समझ में तो पांची आएं तो जैसे कि पहला सुख है पंचेंद्रियों से जो सुख हमें प्राप्त होता है जैसे कि हम जानते हैं हम सब लोग कि हमारी जो पांच इंद्रिया है जिसे श्रवन करने की शक्ति है रसनेंद्रिय है जिसमें कि हम स्वाजचक सकते हैं लिष्ठी की धिरिष्य की ये वी एक इंद्री है स्पष्ष की, ठीक है? तो ये सूंगने ज़ूग tijd, कि व दूग कि अन्पे की सुख आपकत होता है इसमें पंचेंद्रिय सुख कहते हैं ठीक है? पंचेंद्रिय सुख में सम undocumentedבע सुख कहते है कि इसकी एक सीमा होती है, यह असीमित नहीं हो सकता, कितना भी स्वादिश भोजन क्यों नहीं हो, आप इसको अनलिमिटेट नहीं खा सकते, थोड़ी देर खाते, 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 एक बार आपका, आप बोलेंगे कि बस भई, बस बहुत हो गया, अब और नहीं, ऐसे ही दृष् कितना भी सुंदर आप म्यूजिक सुन रहे हो, संगीत सुन रहे हो, संगीत सुन रहे हो, सुनते आप ठक जाओगे, फिर बोलेंगे, बस कुछ घंटों के बाद तो बोलेंगे, आप मुझे थोड़ी दे शांती चाहिए, तो इंदरिय सुख जो होता है, पंचेंद्रियों स सुख जो है, वह है सत्ता का सुख, सत्ता माने पावर, कोई भी पावर की हमें कुरसी का सुख कह सकते है, या अथॉरिटी का सुख होता है, इसके बारे मुझे जाजा बतानी की आवश्चकता नही है, पर इस सुख के साथ भी, कहते हैं कि एक सिख्य के दो पहलो होते हैं, देखने में तो लगता है कि बहुत अच्छा सुख यह, मगर इसके साथ पीछी पीछी एक दुख आता है, पूँच बन के, तो वो क्या दुख है कि कुर्सी मिल तो गई, स्थान मिल तो गया उंचा स्थान, मागर उसको मेंटेन करने का, वो कुर्सी आमसे चिनना जाए, उसका भय हमेशा रहता है, ठीक है ना, तीसरी प्रकार का जो सुख है, वो है यश का सुख, मतला सब लोग हमें जाने, पहचाने, लोग वह वह करें, तालीप जाएं, इसमें भी एक सुख प्राप्त होता है, इसको कहते है यश का सुख, इस सुख के पीछे भी एक दूसरा पहलू है, दुख का, कि हमें हमेशा ये भय रहता है, एक अलग हम मतला बास्तविक और नैस सुख में नहीं रह पाते हैं, तो ये यश का सुख है, धन का सुख, कई लोग ऐसे होते हैं कि से बैंक बैलन्स बहुत जादा हो गया, तो बस ऐसा लगता है कि धन का सुख बहुत बड़ा सुख है, पर वास्ताव में देखा जाए, तो धन का सुख भी बहुत सारे दुखो में मतलब कुछ हमाय साथ सुखद घटना घटी हो, सुखद अनुभव हुआ हो, उसको हम याद करकर के हम वापस वर्तमान में सुखी हो सकते हैं. कि यतने भी सुख मैंने अभी तक आपको गिनाएं, उसमें कुछ न कुछ कमी है, तो सुमृती के सुख में भी कमी है, सुमृती का सुख है ये दो धारी तल्वार के जैसे हैं. क्योंकि हमारा मन है, जब ही हम याद करने जाते हैं अतीत की, तो जादा तर ये दुख, चीजों को पकड़ के रखेगा, तो ये हमारे चित्त का ये सुभाव बन जाता है, कि हमें इसके लिए सजग रहना होता है, वरना तो अगर हम दुखद चीजों को सुमृती में याद रखेंगे, तो हम वरतमान में दुखद होने लगते हैं, तो सुमृती का सुख इस तरी मैं आनन्द कहता हूं, परा शुको ही मैं आनन्द कहूंगा, क्योंकि ये जो पाँछ तरीके के सुख में ने बता है, ये पाँछों सुख अमे कहां अपलप्ध होते हैं, बहरी जगत में, इन पाँच प्रकार के सुखों को प्राप्त करने के लिए हमें बहर मुख होना पर इन सबसे जो परे है, वो सुख है, उसको हम मैं कहूंगा, जो परा सुख है, वो आनन्द है, तो जो हमारी जो छटी इंद्री है, जिसको हम तीसरी नेत्र कहते है, तीसरी चक्षु, जो तीसरा नेत्र जो होता है, वो अंतर मुखी होता है, वो अंदर की ओर देखता है, त यह अंतरिक जगत की बात है, आनंद, तो यह सब में क्यों बता रहा था आप लोग को क्योंकि देव की परमानंदम, यहां पर देव की को परमानंद की प्राप्ति हुई थी, अब यहां पर देखा जाए कि शलोक में यशोदा परमानंदम नहीं बोला गया है, देव की परमान एक वो पीडा की पराकाष्था थे, दुख की जो परम सीमा हो सकती है, वो दुख को उनोंने जहला था अपने जीवन में, देवकी ने, एक नव विवाहतास्तरी, शादी के तुरंद बाद, जिसके प्राणों का संकत, उसके प्राणों को उसका भाई, उसका प्राण हरने के मतलब लाला ये थो उठे, फिर शादी की विवाह की मतलब मंडब से उठते ही उसको एक कारागार की भेट मिले, कई वर्षों तक वो कारागार में पड़े रहे, फिर सबसे बड़ी बात तो यह है कि एक के बाद एक उनके जो पुत्र हुए, नौ महीने तक गर्भ में दार पुत्र की आस में वो बैठे रहे, कि आठवा पुत्र आएगा क्रिष्णा, वो हमें इन सब दुखों से हमें मुक्ति दिलाएगा, वो अश्टम पुत्र जैसे ही प्रगठ हुए, क्रिष्णा भगवान, तो क्या हुआ, वो अपना वातसल्य भी नहीं अपने पुत्र को द जीवन है, वो कोई साधारन दुख नहीं है, दुख की पराकाष्थ है, हम सब लोग के जीवन हम लोग को बोलने का कोई अधिकारी नहीं है, कि हम लोग दुखी है, क्या जीवन में संकर्थ है, प्रॉब्लम्स है, क्या आप लोग समझ रहें कि देवकी का जीवन, और यहां क्रिष्ण भगवान है क्योंकि जिसके पास है वही तो देगा राश्ट्र कभी रामधारी से दिनकर की जी की एक बहुत सुंदर पंक्ति मुझे याद आ रही है क्षमा शोबती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो उसको क्या जो विशहीन, दंत हीन, विनीत सरल हो मतलब क्षमा भी उसी को शोबा देती है जो विशहीला सर्फ हो, जो है नहीं, उसके पास कुछ विश्ष नहीं है, कोई दंत नहीं है ऊओ क्षमा उसके पद कड़ेती है, जिसके पास जो है वही तो वह देगा अभी हमें ये आनंद क्या है, देवकी ने शायद से ये समझ लिया था, देवकी इतने सारे दुख जिलने के बाद भी कैसे आनंद को प्राप्त कर पाई, ये प्रशन भी मेरे अंदर उठा, तो देवकी किस तरीकी से प्राप्त कर पाई, शायद से देवकी ये समझ गई थी, कि जो ये प्रतिकूलता है, जीवन में जो प्रतिकूलता है, जो विश्यम परिस्थितियां उसके जीवन में आई है, ये एक बादल के रूप में है, इसको देवकी ने एक बादल के ये काले बादल के रूप में देखा होगा शायद से, और ये खुला अकाश है, ये एक आप बताये, काले बादल का अस्थित्व सदा के लिए नहीं रहता, या तो उसको वायू, पवन, उसको आगे धकेल देती है, वो क्रिया शील रहता है, बादल एक जग स्थिर नहीं रहते, है की नहीं, या तो फिर थोड़े अंतकाल के बाद, थोड़ी गर्जना करके, बिज काले बादल आजाएं, उस समें हमें क्या करना चाहिए, हमें धहरे रखना चाहिए, हमें उस काले बादल को, हम लोग क्या करते हैं, कि हमारे जीवन में, जादा तर हमारी क्या होती है, टेंडेंसी, कि काले बादल आने से पूर्व भी हम भेभीत होते हैं, कि काले बादल आ इतनी बड़ी विपत्ती आगे, संकत आगया और जब काले बादल आगे चले जाते हैं, तो भी हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, हम उन काले बादलों के साथ साथ हाथ पकड़ के आगे चले जाते हैं, बार बार उस दुखद, उस विशम परिस्तितियों को याद करके, काले थिन बादल का स्वभाव है कि वो अमारे बंदन से मुक्तों के आगे जाना चाहता है। पर हम हमारे मंद से क्या करते हैं, उसको पकड़के रखलेते हैं। घ आप इस बात को समझ रहें कि हम उसको उसके सैटसद आके चाहते रहते हैं उसको तो परमानंद का स्तोत्र है, यहां पर मैं कहूंगा, कि जैसे सूर्य को आप मान लीजे, कि सूर्य है, वो परमानंद का स्तोत्र है, आकाश के लिए, प्रकाश का पून स्तोत्र है, मूल स्तोत्र है, प्रकाश, उर्जा का मूल स्तोत्र है, सूर्य भगवान, तो अगर आकाश म पुरी श्रद्ध, आपनी पुरी श्रद्ध, अपनी पुरी निष्था, कि सुर्य भगवान के उपर, ना कि उन काले बादलों के उपर तो क्या होता है तो वो काले बादलों को अवसर मिलता है कि वो आगे चले जाए या तो फिर वो समय के अनुसार वो काले बादल अपना सित्व खो दें अगर हमने वो धैरे कर लिया अगर हमने ये धैरे रखना सीख लिया अगर हमने सुर्य मे इसी स्रद्धा रखनी सीख ली तो कितना ही काला बादल क्यूना आ जाया, कितना ही क्यूनी गर्जना कर ले, कितनी क्यूनी दामनिया वह बरसा दे, तो क्या, वह हमेश्या के लिए हमें, मतलब हमें जग जोड सकता है? बिल्कुल नहीं. तो ये रहस से मुझे प्राप्त हुआ, ये एक अनमोल मोती है, है कि नहीं, आप लोग के सामने, इसलिए मैंने आज ये प्रस्तूत किया, कि यही मैंने मेरे जीवन में भी अपनाया था, कि हमें ये एक, जब भी हमाई जीवन में विश्ण परिस्तिति आए, जब भी हमें ऐस कुछ अंश तक, अगा यदि देवकी बन गए है, तो ज़रूर कृष्ण जी का जन्म होने वाला है, परमानंद का जन्म होने वाला है, यदि इस तरीके से हमें पुरी श्रद्ध होगी, कि ये जो विश्ण परिस्तितिया है, ये प्रतिकूलता है, ये हमारे लिए ही है, हमा किए हाईट परिसे है, ये प्रतिकूलता के बारे में आप लो को ये कह रहा था किए की का ये प्रतिकूलता के अपलो को ये कह रहा है था, कि कैसी भी प्रतिकूलता ही अनुकूलता है, यह शीषक कितना, इसको मैं सिद्ध करके दिखाता हूं आपको, कि जो प्रतिकूलता है, उसमें हमारा मन का वास्तविक सवभाव कि इधर होता है, हम प्रतिकूलता में ज्यादा तर हम अंतर मुखी हो जाते हैं, और इसके विपरी जब अनुकूलता के समय में, जब कुछ अच्छ अच्छ चल रहा है, उस समय हमारा मन बाहर की ओड़ने लगता है, है की नहीं, बाहर ये जगत की ओर, जब सब कुछ अच्छ चल रहा है, अनुकूलता है, तो हमारा मन बाहर की तरफ भागने लगता है, जब कुछ प्रतिकूलता आ इतने ज्यादा बहिरमुखी होने के आदी हो जाते हैं, हमें आदत हो जाती है बहिरमुखी होने की, कि जब कोई विश्मता आती है, प्रतिकूलता आती है, तो भी हम बहिरमुखी होने लगते हैं, इस चीत से हमें सावधान होना है, इस चीत से मैं भी सावधान हुआ था, इस इसी भी भाहरी व्यक्ति, वस्तु या परिस्तिति, इसके उपर पूरा दोश कर देते हैं, कि फलाने व्यक्ति के कारण मेरे उपर ये प्रतिकुल्ता आई, फलाने वस्तु के कारण, फलाने परिस्तिति के कारण मेरी ये प्रतिकुल्ता है, मेरी ये दुर्दशा है, मेरी ये बहाई ये लोगों से सहायता की अपेक्षा करने लगते हैं अगर हमायों कोई प्रतिकुलता आये तो हम जगा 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 के लोगों से भिक्षा मांगते हैं कि हमारी सहायता करो हमारी सहायता करो हम पर बहुत बड़ा दुख आया है एहोता क्या है कि हम एक एक अपेक्षा से किसी के पास जाते हैं सहाहयता मांगने के लिए और सामने वाला यदिः वह अपेक्षा प्लो पुरा ख़रा भी उतरता है, तो फिर क्या होता है, फिर उसके पीछे पीछे करोधक, डुषक ektाह है। हम उस व्यक्ति को जज करने लगते हैं कि उसने क्यो ultimate क्यों मेरी सहाईता पूरी नहीं की क्यों नहीं की तो उस तरीके से एक एक अलग चा Bab percent तो इस तरीके से मैं कहा रहा हूँ कि हम छो हमारे वे इतने ज्यादा भाहर मुक होगी ज Keeping अनुकुलल समय होता है तो भी पाहर मुक here सुखाय के सुख में बहार दोडते रहते है, पंचे इंद्रियों के सुख सुख ले य जाश के सुख के ले भीट भाहर भागते रहते है तो बाहिर मुखी होते होते हैं इतनी आदत हो जाती है कि जब कोई प्रतिकुलता आती है तो भी हम बाहिर मुखी होते हैं तो भी हम वो सुनहरा अफसर को देते हैं जो हमें phones कि रूद्धा कर दोकिए, फ्रखें श्डिकूटा के मेन उद्धेश, मेरे इसाब से यह हिए , हम आन्टर्मुखी हो जाएं. अंतर्मुखी स podéisकिवाkeiten. अंतरमुखी स्रदा सुखी तो अब आप लोग इतने समझदार हैं, आप लोग खुदी चैन कीजिए कि प्रतिकूलता ज्यादा अची है, हमारे ले कि अनुकूलता ज्यादा अची है प्रतिकूलता हमें अंतरमुखी होने का एक रास्ता दिखाती है, हमें राह दिखाती है, यदि हम समझदार हैं, तो हम अंतरमुखी हो जाएंगे, अंतरमुखी होंगे, तो हम जो सूर्य हैं हमारे भीतर, कहते हैं न, सूर्य कोटी समप्रभ, कोटी सूर्यों के सम्मान, और या कुछ भी इश्वर बोलें, जिसको भी आप सत्ता बोलें, परमसत्ता, यह जो हमारे भीतर ही मौझूद है, उसकी तरफ आप सजग हो पाएंगे, प्रतिकूलता की समय, जब आप अंतरमुखी हों, ऐसा नहीं है कि यह अफसर आपको अंतरमुखी होने पे नहीं मिलता है, जब अनुकूल होते हैं तो नहीं मिलता है, जब अनुकूल हो तो भी आप अंतरमुखी हो सकते हैं, और वास्तव में मानव जीवन का वही उदेश है, क्या उदेश है, कि जब हम अनुकूल समय से गुजर रहे हों, उस समय भी यदी हम अंतरमुखी हो सकें, तो उससे श्रे हो सके, अपने इस तोत्र को पहचान सके, और जब प्रतिकूल समय हो, तो बहिर मुखी होने से सावधान, बचे हैं, अपने मन को बचाएं, कि बाकी लोगों पर उंगलियानी फिंगर पोइंटिंग नहीं करें, इशारा नहीं करें, कि इसके कारण, उसके कारण, ऐसा क्यूं ह हुआ वैसा की, यह सब भाहिर मुखी होने के लक्षन है, तो बहहिर मुखी होने से बच polarized तो मैं यह कहन चाहूंगा, की आनंद की स्थिती या परमानंद की स्थिती इसको पाने के लए, मेरे पास टू स्टेज फोर्मूला हैं तो इसका पहला step है वो यह है कि अप्रतनता के कारणों से दूर हटाना तो अप्रतवनता के कारण क्या है in our civilization तो फिर वही अपरेसंदा के ... अप लोगो याद ही हो गया को कि मैंने इतनी बार repeat किया है बाहरी जगत के कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु या कोई भी परिस्तिति, यही हमें अप्रसनिता दिला सकते हैं, फिर से आप लोगों में फिर से बताता हूं, बाहरी जगत के कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु या तो कोई भी परिस्तिति, हमें दुख दिदे सकते हैं या तो अप्रसनिता दिला सकते हैं तो अप्रसनिता के कारणों से को दूर हटाना इसका मतलब यह नहीं है कि हमें बाहरी जगत से ही दूर भाग के हिमालया में कहीं जा के चुपके बैठ जाना ऐसा नहीं है इसका मतलब यह है कि हमें कोई भी जब काले बाद कुछ भी कुछ छोगी अच्यानुबह कुछ भी हो तो तो पकड़ की नहीं बैटना है उसको अमारे हृदय में ज्यादा नहीं नहीं देना यह जाहिए नहीं नहीं चाहिए और दूसरा स्टेप जो है जैसि की कोईगाडी है वो रिवर्स गार में चल रही है तो रिवर्स गेर से पहले तो त जादा तर हम लोग क्या करते हैं कि हमारे 24 गंटे होते हैं उसमें अगर हम देखे हैं कि हमारा जो टाइम है हमारा जो समय है हम वो किसमें बिताते हैं किस चीज को जादा सोचते रहते हैं किसी व्यक्ति के बारे में सोचते रहते हैं उसने ऐसा क्यों बोला उसको ऐसा नहीं ब तो इससे काफी जादा संभावना बढ़ जाती हैं, कि ये जो चीज है, वो प्रसनिता भी दे सकती है, पर अब प्रसनिता देने की गुणजाईश या संभावना हैं, तो इससे हमें सजग हो के बार बार अपने मन को नूटरल गेर में लाना है, गाड़ी जब रिवर्स गेर स प्रसनिता के कारण को पकड़ना पड़ेगा, मेरे हिसाब से जो की प्रसनिता का कारण यदी प्रसनिता हमें प्राप्त करनी हैं, और प्रसनिता से हम नूटरल हुए, तटस्त हुए, और तटस्त की स्थिती से हमें प्रसनिता की और यदी जाना हो, तो हर एक परिस्थिती म ज़िए हर एक परिस्तिती में कृतग्यता या तो ग्राटिटूट दे सकें कृतग्यता मैं अपने हृदय से अभार दे सकें तो कृपपराप्त हगी हमें होगी तो ही हमें प्रसन्निता प्राप्त होगी यही मेरा चाहिए two-stage formula है पहला फॉर्मूले का फर्स्टेज यह है, कि बार बार जब मन हमारा भाहिरमुखी भाग रहा है, भटक रहा है, किसी ना किसी छोटी मोटी व्यक्ति परिस्तिती से, मैं इसमें पास नहीं हो पाया, मुझे यह बीमारी हो गई, यह सारी परिस्तितिया ही तो हैं, इन से में यह से हमें बचना है, और प्रसनता के कारणों को दूर करने के लेगी, जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, कि हम हर एक प्रतिकूलता हो यह अनुकूलता हो, हर एक परिस्तिती में हम इश्वर का या तो अपने प्रभू का धन्यवाद करेंगे, हमारे पूरा ध्यान केंद्रित हो किसके उपर उस सूर्य के उपर जो कि कभी भी जिसका स्थितों कोई भी काला बादल छुपानी सकता है, किसी भी काले बादल में इतनी शक्ती नहीं है कि वो सूर्य को सूर्य पर ग्रहन कर सके, कि उसका पूरा आवरन कर सके, काले बादल आते हैं और जाते हैं, वो स्थिर ये हम घब हम अरिषलेशन समय की मर्यादा के नुसार, उनुसार, उनुसार, अजा है आपने परीweder ने बारे पहस्तरी को अ लेठा झाल के बारे में एक जथ्फूहरे बारे में तोड़ा सी ताच्या करोंगा पांच तरीके की शक्तियां मैंने मेरे जीवन में अनुभव की हैं, जो पहली शक्ति है उसको कहते है शारिक शक्ति, फिजिकल स्ट्रेंथ, शारिक शक्ति और उसके ऊपर जो दूसरी होती है वो बाध्धिक शक्ति होती है वैचारिक शक्ति, तो शारिक शक्ति, बाध्धिक अर इसके उपर एक तीष्री सकती होती है वह है इंड्रिय mod Santo प्राप्त शक्ति होती है तो प्रत्तले सकती हैj उसको प्राप्त करना क्याॉ अचान होता है अगर शरीर को ताकतवर बनाना है तो उसके लिए हमें कथिन परिष्रम करना पड़ता है, व्यायाम करना पड़ता है, एक अनुशासन की आवशक्ता है, ना? ठीक इसी प्रकार, अगर हमें बौधधिक शक्ति का विकास करना है, तो क्या वो एक दिन में अचानक से हो सकता है? बौधिक शक्ति का विकास करने के लिए हमें काफी अभ्यास करना पड़ता है, काफी उसका अध्यान करना पड़ता है, विद्या गरहन करने के लिए, काफी डेप्थ में जाना पड़ता है, तब जाके हमारी बुधी का पून विकास होता है, बौधिक विकास भी काफी लं तो एको बहुत रियास की जरुवत होती है। वह अचानक से संगीत में एक्सपर्ट नहीं हो सकता। ऐसे ही अगर किसी को तीरंदाजी में अगर वो इसको निशनात बनना है तो एको काफी अभियास करना पड़ेगा। तो इतने अभ्यास के बाद भी इतने अभ्यास के बाद भी इन तीनो शक्तियों में कोई गारंटी नहीं होती है कि वो आपको हमेशा सफलता दिला सकें. कितना ही अभ्यास क्यों ना किया हो, वो तीर अंदाज ने अतीत में कितने ही सारे मेडल जीते हो, पर क्या वो गारंटी अगली प्रतियोगिете में इष रिसे जीते का उइसा भी तर घूक हो सकती है तो इंद्रिये शक्ति बषख के बदृणिक में हाउ फिये किदा भी विकासो पर घुटड्रिक का वड़दिक के लोगों का बीद्रिकánhा पर बुद्धिक का लगों का बढई सकता है या उसके कुछ नेने लेने में कुछ चूक हो सकती है वो ऐसा तो कोई नहीं हो सकता है ना कि उससे कभी भी कोई चूकी नहीं हो सकती है बौधिक स्थर पे और ऐसे ही तीसरा देखा जाए शारिक स्थर पे शारिक स्थर पे शारिक शक्ति हांसिल कर ली मगर क्या वो श करें, यह दितु यहा Soareग कि छे डिस कहु रिखाल हैं यह इसका हमें इसके पीछे नहीं जाना चाहिए बिल्कुल जाना चाहिए एंचाए भिशायाम भी करना चाहिए आम naming घय करना चाहिए और हमें जो भी हमारें इंध्रियों से कोई टालेंट के लिए हमें पूरा तपस्या करनी चाहिए, टालेंट की प्राप्ति करने के लिए, मगर इसके अलावा, इसके आगे भी दो और तरीके की शक्तिया हैं, जिसका आनुभव मैंने किया है, और उन दो शक्तियों का उपयोग करके, उसको आयूद बना के, और इस समय मैंने इन तीनो शक्तियों के अलावा, मेरी दो और शक्तियों का मैंने उपयोग किया, तो क्या आप लोग सुनना चाहेंगे कि वो दो शक्तियां क्या थी? तो प्राण शक्ति, या तो जिसको मैं कहता हूँ इच्छा शक्ति या प्राण शक्ति, इसको आप लोग मनोबल भी कह सकते है, ये मेरी चौथी सक्ति है, अगर हम शरिंखला बनाएं तो चौथे नंबर की जो शक्ति है वो है प्राण शक्ति, इच्छा शक्ति या मनोबल और जो सबसे सर्वोच्च है, चले सर्वोच्च पे जाने से पहले, ये प्राण शक्ति हम डेवलब कैसे कर सकते हैं इसका विका इच्छा शक्ति बढ़ती कैसे है, इसकी विकास आप लोग कैसे कर सकते हैं, एक तो मैंने बताया, कि सूर्य के उपर हमारा ध्यान होना चाहिए, ना कि काले बादलों पे, यदि हम सूर्य पे पूरा विश्वास रखेंगे, और ये मान लेंगे, ये सत्य है, कि काले बादल की कोई ताकत नहीं है कि वो हमेशा के लिए हमारे जीवन को ढखके रखे, उसको तो आगे जाना ही है, हम ये अपनी मूर्खता से उसको पकड़ के रखते हैं, यदि हम इस तत्य को समझ लें, तो सबसे बड़ा तो हमारी इच्छा शक्ति वैसे ही बढ़ जाएगी, है की नही और उसका दूसरा भी एक प्राक्टिकल उपाय है, जो की बहुत ही आसान और सरल है, और उस उपाय को उपयोग करके हम लोग अपने जीवन में अपना मनोबल धीरे-धीरे करके बहुत ही बढ़ा सकते हैं, इतना आपने आपको अपको दृड़ कर सकते हैं, और मजबूत कर जाता है प्राणयाम और ध्यान, प्राणयाम ध्यान समाधी, तो प्राणयाम और ध्यान जो लोग नित्य करते हैं, जो लोग निरंतर करते हैं, वो लोग स्थित्वप्रग्य हो जाते हैं, जो लोग स्थित्वप्रग्य हो जाते हैं, सुक और दुख की दोनों की स्थिती मे नो मौली मत समझे правда, बिल मौली मत समझे. विलकुल मौली मत समझे कुछ लोग को एक्षकते हैं कि राणायाम, बिल्यश्यान कर रहे है या योग कर रहे है सिर्सके लिए कि हमारा शरीर स्वस्त हो जाए या मानसेक स्वस्त हो जये ये किस प्रतिकूल स्थिती में ये कब ये मनोबल आपको उबारेगा, आप इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, और जैसे कि मैंने बताया था, कि बाकी की जो तीन शक्तियां मैंने बताई, कौन सी तीन, शारेरिक, बाध्धिक और इंद्रिय शक्ति, इन तीनों का समय के, मतल युव अवस्ता में रहता है, क्या वृद्ध अवस्ता में भी उत्ना ही उतना ही इक्वल मातरा में ताकतवर रह सकता है, नहीं रह सकता है, वो नचिरली ये प्राकृतिक और रूप से वो धिरी तीरे काम होगा, इसलिए बाध्धिक, जितना आप याद कर सकति, इक चोट मैं एक बांकर की भाषा में बोलों क्योंकि मैं खुद रिजर्व बैंक आफ इंडिया में हूँ तो आपको आपको इन्पुट जादा लागत मतलब लागत कहते है राइ इन्पुट को आपको इन्वेस्टमें जादा डालना पड़ेगा जैसे जैसे समय का चक्र आगे बढ़ उसकते है आपको सफलताभी मिलें पल और जो आगे की ढुट शक्तियां है इसमें आपको ग builder है शक्तियों कि अब कभी भी तो इसमा लोग कार पहता है पाते हमारे मानोबल को अगर हम तो यह कितनी अन्मोल सेज है यह यह शक्ति को और कोई भीimen कोई आजकर आप देखएं, तो पूरे विश्म में सब लोग ये तीन शक्तियों के पीछे ही भागते रहते हैं यह तो बहुतधिक करते रहते हैं यह करेंगे यह करेंगे बादिक विकास करते हैं यह जो भूल चुके हैं और उसको मैं आप लोको याद दिलाना चाहता हूं, उसको हमें नहीं भूलना है, और वो है इच्छा शक्ति अप्राण्षक्ति जो मैंने बताई और अंत में जो इस पाइदान में सबसे उपर है, जो सबसे उपर और उच्छ कोटी की शक्ति है, जो जिसने इस शक्ति का रस्चख लिया, वो इस जीवन में आने वाली हर एक प्रतिकूलता का सामना बड़ी निर्भाइता से कर सकता है, तो बिल्कुल सही का आपने है, मैं भी पूछने ही वाला था ओडियंस में से, आत्म शक्ति को मैंने, मैंने इसका नाम दिया आत्म शक्त एक शक्ति है, हाह आपने कुछ कहा? आच अच आशक번ी है, जिसका हम विकास कैसे कर सकते हैं मैंने इसके लिए मैंने एटिट्यूद ओफ ग्रातिट्यूद, जीए एक पॉर्मुला आप लोग को याद रखना है, कौना फॉर्मॉला है आत्म शक्ति विकास करने का एका, एक जशुबाई ग्राटिटीट को गुजराती में धन्यवाद का खिश्थिति या अभार किश्थिति हमेशा तो हर एक परिस्थिति में आपको किसी ने कि आपको किसी ने कुछ गलत बोला कुछ अपशफद बोले उस समय भी अगर आप्मशक्ति का विकास करना थोड़ा मुश्किल है मगर यही सबसे सरवोच्छ शक्ति है जिसने इसको पालिया उसके लिए कोई प्रतिकुलता को पार करना तो कोई भी जीवन जैसे कि कहते है ना फ़े उसको बारबा ठोक पड़ता है उसको गिसना पड़्तो तो यह इसी प्रतिकुलता होती है जब भी हमारे जीवने प्रतिकुलता होती है हम और इसको एкой रफ डायमेंड है हम सब में हीरा बनने की एक पोटेंशल है एक शक्ति है हम सब में हम सब हीरा ही है आप सब लोग एक जगमगाते वे हीरे हो, this is like a diamond mine, ये विश्वकोष भवान का ये सदन है, ये सब हीरों की खान से भरा हुआ है, मता हम सब हीरे हैं, हम ही समझना चाहिए बस कि जब भी ये जीवने प्रतिकूलता आए, तो हमी बस ये समझना है, कि ये थोड़ा स और गिसा ज ये साथ मुझे लगता है जश्वभाई की मैंने मेरा समय समाथ हो रहा है, तो मैं अभी उपसंगार में, मैं सरवप्रतम अपने तहे दिल से, श्रीकुमार पाल जी, जो डॉक्टर पदम श्रीकुमार पाल जी हैं, उनका तहे दिल से धन्यवाद करूंगा, अभार करूंग कि उन्होंने मुझे एक अवसर दिया मुझे बालक को, एक अवसर दिया कि मैं मेरे जीवन की कुछ बात मेरे अनुभव से जो मैंने सीखा है थोड़ा बात, वो आप सम लोके सममक्ष प्रस्तुत कर सकूं, आप सब लोका में बहुत बड़ा अभारी हूं, कि आप लोगों अवसर दियान से इतना मन लगा के इतने परमानंद से मेरे बातों का श्रवन किया, किया की नहीं किया, और इसका प्रामान कि आप लोग अच्छे से तालियां बजा के मुझे अभी सुनाइंगे, तो अभी आप तालियां बजाएं तो मुझे पता चले हूँ जी दन्यवाद, और जशुबाई कवी आपका बहुत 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 धन्यवाद, अभी नदन आभार, क्योंकि जशुबाई एक वो कड़ी है, जिनोंने मुझे गुजरात विश्वकोष परिवार से जुड़ाया है, और मैं जानता हूँ कि ये जो धिरुबाई ठकर जी न विकास उसको विरासत में जो मिला है, पदमिश्री, श्री कुमारपाल जी को, वो आगे कितने अच्छी से बढ़ा रहे हैं, इसका विकास कर रहे हैं, तो मैं भी चाहूँगा कि जीवन मुझे कभी भी इसके और विकास में, अगर मैं भी कुछ अपना चोटा से योगदान कभी भविष्य में दे सकूँ, तो मैं अपने आपको बहुत ही खुष किस्मत और सौभागिशाली समझागा, मुझे आगे भी सेवा को कोई अधी अवसर मिले तो, और अन्त में, मैं आप सब लोग को, अपनी द्वारा, स्वार अचित, एक कविता, सुनाना चाहूँगा, आप सब के सामने निवेधन करूँगा, और इस कविता का शीरशक है कि कैसे कह दूं, तो कविता इस प्रकार है, और कविता के बाद मेरा पूरने वेराम होगा, कैसे कह दूं कि मैं ठग गया हूँ जाने कितनों की उर्जा हूँ मैं कैसे कह दूं कि दुर्बल निबल हूँ मैं जाने कितनों का मनुबल हूँ मैं कैसे कह दूं की नीरस हूँ मैं जाने कितनों का आनंद रस हूँ मैं कैसे कह दूं की घंगोर श्याम हूँ मैं कैसे कह दूं की घंगोर श्याम हूँ मैं जाने कितनो का सतरंगी मेग धनुष हुमें, कैसे कह दूँ की असहाई हुमें, जाने कितनो का एक मात्र संबल हुमें, कैसे कह दूँ की अक्षम हुमें, कैसे कह दूं की अक्षम हुमें, जाने कितनों की शमता का मानक हुमें, कैसे कह दूं की अंधियारों में डूबा हुमें, कैसे कह दूं, यह मेरा अंतिम पद है, तो आप सब लोग का विशेश प्रेम और ध्यान आकरशित करना चाहूंगा, कैसे कह दूं की अंधियारों में ड जाने कितनों का शरत चंद्र हुमें. धनेवाद. भूपेंद्र भाईनों आभार कही रीते मानवो. ए मुझ्जुवन थाए उछे काएं के गणी वखत व्यक्ती एतला बदा संगर्षुमा थी पसार थाई होई छे ने. के पछी ये नी जे कथा होई एमा सरी पड़े छे. पण एमने क्याई पोताना हुने आवा न दिदो. के म मने क्यारे शू थायोतु. हुँके वी रीते भाहर निकलो. डॉक्टरों एमने शू कहयोतु. ए बद्धुज गाळी ने. एमना अनुभवनो नीचोड आपुण ने पिरस्यो. क्यारे के एम थतु तु तु क्या कोई धर्मगुरु वात करी राया छे? के भूपेंद्र भा करी राया छे? एटलो सरस रीते एमने आखी वात ने आपी. अने खास्तो एके एमनो आ बद्धुज जे वात अती ए कोई मात्रव शब्दो नो ता अनुभवनो नीचोड हतो. अने एटले ज आपनने कायम याद रही जाए. अंतर मुखी, सदा सुखी, attitude of gratitude. एटले. अने का करेकर याद राखाजे वीच वस्तु छे के दरेक व्यक्ति एक आशा ना किरण साथे पोता नी इच्छा शक्ती ने जोडी दे. तो आओ एक सरस वक्तव्या आपवा बदल हूँ विश्वकोस्ट्रस तरफ थी. एमनो खूब-खूब आभार मानू छू.